दोस्तो सलमान खान और केटरिना केफ बहुत जल्द फिलम भारत में नजर आने वाले हैं इन दिनो सलमान खान और केटरिना लगातार इस फिलम की शूटिंग में बीजी है ये फिलम दोस्तो इस साल एद के मोखे पर रिलीज होने वाली है दोस्तो इसी बीच अब इस फिलम का छोटा सा तीजर दर्सकों के लिए रिलीज किया गया है 20 सेकेंड के इस तीजर में बले ही सलमान खान और केटरिना केफ नजर नहीं आ रहे लेकिन दोस्तो इसमें फिलम की जलक देखने को मिल रही है टीजर में किसी मोहले में बारत के जंडर ले रहाते दिखाई दे रहा है दोस्तो पिछले दिनों टीजर रिलीज की गोशना हुई थी तब से सलमान खान के फैंस इसका बेस सब्री से इंतजाग कर रहे थे वैसे दोस्तो दर्सकों को काफी उम्मीद थी कि फिलम के जरी टीजर में बाईजान की पहली जलक देखने को मिलेगी लेकिन दोस्तो हम आपको बदाना चाहेंगी कि इसके लिए दर्सकों को थोड़ा और इंतजाग करना होगा दोस्तो इस टीजर से पहले भारत का पोस्टर भी रिलीज किया गया था इस पोस्टर में सल्मान खान और केटना केफ की जलक दिखी थी शोशल मेडिया पर भारत के इस पोस्टर को काफी पसंद किया गया था दोस्तो इसके बाद ख़वर आई कि सल्मान खान के जनम दिन पर भारत के मेकर्स इसका पहला तीजर रिलीज करते हुए फैंस को खुश कर देंगे लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं हुआ दोस्तो जानकारी के अनुसार भारत की टीम उस फिलम का आकरी शेडियूल खतम करने में लगे हुए हैं फिलम के निर्देशक अली अबाद जाफर ने खुड ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी थी दोस्तो फिलम में सल्मान खान और केटना कैफ के अलावा दिशा पतानी, तब्बू, सुनील ग्रोवर जैसे कई सितारे एहम किरदार में नजर आने वाले हैं दोस्तो साथ ही आपको ये बता दे कि अतुल अगनी होत्री के अलावा सल्मान खान, भूशन कुमार, किशन कुमार और अलविरा खान अगनी होत्री जैसे दिगज इस फिलम का निर्मान कर रहे हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें